जैहिंद वंदे मातरम पैरे साथियों आ चुके हैं एक और जबरदस्त नई वीडियो के साथ कौन से वीडियो है दोस्तों आपके लिए ये है साथियों LIC 46 योजना 2024 जी हाँ दोस्तों LIC जो है आप सभी को पता है भारत की सबसे बड़ी कंपनी है जो लाइफ इंसुरेंस का जो बीमा वगरा करती है उस LIC के दुआरा एक 46 वरती स्कीम चलाई जा रही है जिसमें कक्षा 10 से लेकर के 10 वी बारवी बीए बीसी बीकोम इंजिनियरि चिकितश्या में डिपार्टमेंट में अगर कोई भी कोई भी भाई भेन पढ़ रहा है स्कूल जा रहा है कोलेज जा रहा है तो उसको सीधा चातरवरती मिलेगी और वो चातरवरती भी कम नहीं है दोस्तों दसवी पास जो भी है उनको 15,000 रुपए एक साल फिर दूसरी सा 15,000 रुपए और जो कोई इसना तक कर रहा है उसको 60,000 और कोई इंजिनियरिंग कर रहा है उसको 60,000, 80,000 ऐसे इसमें अभी समझा देंगे संपूर जानकारी सभी फोरम भर सकते हैं कोई समस्या नहीं है हाँ ये जरूर है कि कोलेज वगरा कौन सी होनी चाहिए सरकारी प्रा प्राइगे सारी बात करांगा एकदम आसान और सरल भासा में अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो फटा फट से आप चैनल से जुड़ जाएगे यहां पे आपको दिखरा होगा ओमवीर रोजगार आपी का चैनल है दोस्त ये गाली पट्टी में सब्सक्राइब लिख रखाएं न जाकते इसको दबादो इसको दबादो गे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा आप हमसे जुड़ जाओगे हम आपसे जुड़ जाएंगे फिर जो भी खबर आएगी जो भी भरते आएगी ततकाल प्रभाव से आपके साथ सेETर कर दी जाएगी तो चलो शुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राजेश गुजर स्वागत करता हूँ आप सभी प्यारे साथियों का ओम वी रोजगार के यूटूब चैनल में देख लेते हैं इस LIC की छात्रवरती योजना के बारे में क्या है क्या नहीं है किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा कौन फोरम भरे कौन नहीं भरे सारी ही जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ ओफिस्यल नोटिपिकेशन में जो भी बाते हैं उनको मैं आपको सरल भासा में समझाने वाला हूँ वस आप जुडे रहिएगा अब देखो इसकी कर लेते हैं संपून जानकारी के बात LIC छात्रव आपको दी जाएगी आल इंडिया के महिला पूरुस इसमें आवेदन कर सकते हैं जो भी रेगुलर एडमिशन ले चुके हैं जो पढ़ रहे हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं पूरे भारत में कोई भी फोरम भरना चाहे भर सकता है बस आपको योग्यता पूरी रखनी हो वो भी मैं आपको समझा देता हूं बिना परिक्षिया सीधी छात्रवरती मिलेगी किसी परकार का कोई टेस्ट वगरा कायूजन नहीं किया जाएगा तुम सोचो एक साब कोई परिक्षिया लेगा के फिर उमें फश्टा आवांगा जब छात्रवरती मिलेगी के ना सीधो छा जनवरी दो हजार चोबीस रहने वाली है यानि कि लास्ट डेट 14 जनवरी रहेगी उसके बाद में फोरम नहीं बर सकते हो अच्छा साब नियम पढ़ो पहले नियम क्या है पहले से ही छात्रवरती के फोरम लगा रखा है तो मान्या नहीं होगा यानि कि आपने पहले से पहले से का फोरम मत भरना रद्ध हो जाएगा पहली बात तो या किलियर कट होगी हां साब दूसरी बात जरूरी दस्तावेज क्या-क्या चाहिए पैन कार्ड स्टूडेंट का आधार कार्ड दस्वी में है तो दस्वी की बार वीक पास किया है तो बार वीकी खाता संक्या पास्वुक चाहिए आएकर बनवाना पड़ेगा डाई लाक रुपे से कम होना चाहिए एक साल की आए मोबाइल नमर सब के पास है और लाभार्थी कोन-कोन हो सकते हैं माता-पिता की अधीक्तम दो संताने ही लाभ ले सकती है इस चात्रवरती का अगर किसी माता-पिता के दो संतान हैं जैसे दो लड़के हैं एक साथ तो उनको नहीं मिलेगा एक ही लड़के को मिलेगा और एक लड़की को मिलेगा ठीक है जैसे मालो किसी भी परिवार में एक लड़का और एक लड़की चात्रवरती लेना चाहते हैं तो उनको मिल जाएगी लेकिन दोनों ही लेते हो दो को लेते हो ठीक है अच्छा साब अब आगे बात करें कौन कौन भर सकता है इसका फोरम जो सत्र दो हजार बाइस तेईस में जो सत्र दो हजार बाइस तेईस में दसवी पास कर लिया हो और साट परसेंट बन गई हो और बारवी पास कर लिया हो साट परसेंट बन हो दोजार 23 में पास कर चुका हो दसवी और बारवी तो ही आप इसमें फोरम लगा सकते हैं ऐसे नहीं है कि कोई 2021 में पास किया हो कोई गुलीस में किया हो दसवी बारवी ना दोजार 22-23 के 70 में आपने 10 वी पास की हो या 12 वी पास की हो और 60% बनाई हो तो आप इसमें आविदन कर सकते हैं अच्छा लेकिन फिर उसमें भी एक रूल है वो रूल क्या है साब अगर आप 10 वी पास कर चुके हैं 60% बनाली साब प्राइवेट स्कूल में कर लिया चाहिए सरकारिम कर लिय या कोई बात नहीं, साट बनाली बनाली साब, आप छातरवर्थी के लिए फोरम तबी अपलाई कर सकते हो, या तो आप सरकारी स्कूल में एडमिशन लो, या आप सरकारी कोलेज में एडमिशन लो, या आप सरकारी आईटी आई में एडमिशन लो, समझ रहे हो, सरकारी में आपका admission होना चाहिए अगर कोई भी लड़का या लड़की दस्वी पास करता ही ITI करना चाहता है तो सरकारी ITI में उसका admission हो चुका हो तब उसको छात्रवर्ती मिलेगी और फिर उसको 50% बनानी पड़ेगी उसमें तब फिर उसके खाते में पैसे आएंगे ऐसे नहीं है कि सरकारी ITI में admission हो गया और अब साब 50 बनी भी नहीं तो फिर आपको चात्रवर्ती नहीं मिलेगी 50 बनानी पड़ेगी था ने पड़नों पड़ेगो 50 बनाता ही था पैसा तक आँगा खाता हम अच्छा जी कौन नहीं भर सकता है ओपन यूनिवर्सिटी से जो भी पड़ाई कर रहा है वो नहीं भर पाएगा CACS ICWA Self Study Course करने वाड़े फोरम नहीं भर सकते हैं ठीक है अच्छा जी अगर कोई भी भाई बहन 10 वी में 60 बना लिया बिलकुल 2023 में पास हो गया साब रिजल्ट आ गया ठीक है अब उसको 11 वी में सरकारी स्कूल में एडमिसन लेने पर 50% बनानी पड़ेगी 11 वी में फिर उसको 15,000 रुपे की किस्त मिल जाएगी साब ठीक है और फिर उसको 12 वी में भी 50% बनानी साब हो गए 30,000 रुपे 2 साल में 11 वी 12 वी के इस परकार से और अगर कोई 10 वी के बाद डाइरेक्ट आईटी आई करना चाहता है कोई लड़की हो चाहिए लड़का हो तो आईटी आई सरकारी कोलेज में एडमिसन लेना होगा और सरकारी को आईटी आई कोलेज में नम्मर आजाता है तुमारा तो फिर तुमको एक साल में 50% बनानी पड़ेगी फिर दूसरी साल भी 50% बनानी जब तुम 50% बना दोगे ना खट तुमारे खाते में 15,000 रुपे डल जाएंगे और फिर दूसरी साल भी तुमने 50% बना दी फिर 15,000 रुपे डल जाएंगे ऐसे आपको 30,000 रुपे में लेंगे अब बात करें बारवी के बाद अगर कोई इसना तक करता है और सरकारी कोलेज में नम्मर आ जाता है कोई आर्ट से हो साइंस से हो कोमर से हो कोई समस्या नहीं है सब को मिलेगी चातरवरती अगर कोई BA में है BSC में है BCOM में है सरकारी college में उसका नम्मर आ चुका है तो first year में अगर वो 50% बना देता है first year में अगर वो 50% बना देता है तो उसके 20,000 रुपे खाते में डल जाएंगे फिर second year में 50% बना देता है फिर 20,000 डल जाएंगे फिर मालनो final में 50% बना देता है फिर 20,000 डल जाएंगे और ये तीन-तीन किस्तों में डलते हैं ITI दसवी बारवी वालों के तीन किस्त पर्थम किस्त 4500 फिर 4500 फिर 6000 एक साल में तीन किस्तों में पैसे ऐसे ही इसमें इसना तक वालों के हैं तीन किस्त बनेंगी शुरू में 6000 फिर 6000 फिर 8000 एक साल के अंदर-अंदर तीन किस्त आ जाएंगी तुमारी अच्छा अब अगर कोई चिकिच्च्या के छेतर में पढ़ाई कर रहा है तो उसको भी फिर 50% बनानी पढ़ेगी सरकारी कोलेज में चिकिच्च्या छेतर में अगर रुपए हो गई ऐसे अगर कोई इंजिनियरिंग कोर्स कर रहा है कोई बीटेक कोर्स कर रहा है सरकारी कोलेज में वो कर रहा है तो उसको फर्ष्ट साल में ही 9000, 9000, 12000 तीन किस्त मिल जाएंगी 30,000 रुपए फिर दूसरी साल भी 30,000 रुपए इस परकार से आपको इचातरवर्ती मिलती रहेगी और आप ही के खाते में आती रहेगी सातियों तो अगर आप दसवी पास और बारवी पास कर लिये हैं 2023 में तो आप इसमें सरकारी कोलेज में अपने एडमिसन ले लिया है या सरकारी स्कूल में अपने एडमिसन ले लिया है तो आपको 50% बनानी पड़ेगी चातरवर्ती मिल जाएगी लेकिन आपको दूसरी कोई चातरवर्ती में फोरम नहीं बढ़ना है इसको ही लेना है फिर आपको ठीक है तो ये है इसकी संपून जानकारी दोस्तों तो आई होप आपको इस जानकारी कैसी लगी और ये इसका लिंक है https.oblicliclicindia.in इस पे जाके आप आवेदन करवा सकते हैं इमित्र से भी करवा सकते हैं खुद भी कर सकते हैं और लिंक भी हम दे देंगे description में वहाँ से भी आप आवेदन कर सकते हैं लेकिन आप आवेदन अपने इमित्र से ही करवा लेना खुद तो गडबड कर दोगे कुछ ना कुछ छोटी मोटी समझ रहे हो तो ये है इसकी संपून जानकारी तो आई होप आपको ये जानकारी कैसी लगी और नोटिफिकेशन पढ़ना चाहो तो टेलीगराम को जोइन कर लो ओमवीर रोजगार के नाम से टेलीगराम है उसको जोइन कर लो उसमें नोटिफिकेशन पढ़ने ना आराम से कोई समस्या नहीं है तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना चैनल पर पहली बार आई है तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि देश में जितनी भी भरतियां और जितनी भी सरकारी योजनाई निकलती हैं तमाम हम आपके साथ सेयर करते रहते हैं और एकदम आसान और सरल भासा में आपको समझाते रहते हैं तो जूडने के लिए आपका बहुत भाँत धन्यवाद फिर मिलूँगा एक और जबरदस्त ऐसी ही वीडियो के साथ तब तक के लिए सभी प्यारे सातियों को